Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं भी ठीक ही हूँ, लेकिन क्या है ना कि जब घर में कुछ भी अच्छा नहीं चल रहा होता है ना तो मन बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है और उसमें कुछ भी अच्छा करने का तो बिल्कुल भी मन नहीं करता है। जो काम चलाऊ चीज़ें होता है वो तो करना ही पड़ता है, जैसे कि खाना खाना ही है, नहाना नहाना ही है, बच्चों का केयर करना ही है, लेकिन कुछ अच्छा करने का मन नहीं करता और इसी वजह से मैं वीडियो नहीं ले रही थी। आज जो भी आप वीडियो देख रहे हो, जैसे कि आप लोगों को पता है, टाइटल में ही देखा होगा कि babu को chicken pox हो गया है। और हाँ बेटा, लगभग सात, लगभग नहीं, सात दिन पे तेल चढ़ा है इस बार।
तो
मीठी को भी हुआ था chicken pox तो उसको पाँच दिन पे चढ़ा था, पाँच दिन में ही ठीक हो गया था। जहाँ उसको दो था वहाँ babu को दस था, मतलब बहुत ज़्यादा था babu को। तो सात दिन में तेल चढ़ा है। और जो भी मैं वीडियो ले रही हूँ वो सातवां दिन ले रही हूँ, आप लोगों को पता भी चला होगा स्टार्टिंग में। और तेल चढ़ने से दो दिन पहले से लगभग ठीक हो जाता है। babu का तो लगभग तीन दिन से ही ठीक हो गया था, लेकिन दिन में खेल रहा था और रात में बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा था पाँच दिन तक। छठा दिन से सही हो गया था, तो थोड़ा सा मन किया वीडियो लेने का। तो जो फर्स्ट रिकॉर्डिंग देखा, जो कि आप आगे और देखोगे पूरा, वो मेरा शायद पाँचवा दिन का रिकॉर्डिंग था। और उसके बाद तेल चढ़ने के बाद से गोदी में जो babu था, मतलब कुछ भी घर में अच्छा होता है, जैसे कि आ, मेरा जो ब्लॉगिंग है, जैसे मैं बहुत ज़्यादा, हाँ बेटा, मैं बहुत ज़्यादा फेमस यूट्यूबर नहीं हूँ, बहुत ज़्यादा अर्न नहीं करती हूँ, मेरा बहुत ज़्यादा ज़रूरी वाला नहीं है कि एट एनी कॉस्ट डालना ही, अगर मैं नहीं डालूँगी वीडियो तो मेरा घर नहीं चलेगा या फिर पैसे नहीं आएंगे, ऐसा वाला तो है नहीं। मैं जो वीडियो डालती हूँ वो अपने मन से, जब मेरा खुश मन होता है तब मैं डालती हूँ, या फिर थोड़ा बहुत इधर उधर वाला भी चलता है, लेकिन मैं अपने मन से डालती हूँ, ये नहीं कि बहुत। तो जब मन रहेगा तभी तो डालूँगी ना। बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि डालो डालो, तो जब तक मन नहीं करेगा, मतलब मन हटेगा नहीं इन सब चीज़ों से, तब तक जाएगा कैसे वीडियो पे। तो वही वाला बात था। लगभग दस से बारह दिन हो गया, उसके बाद मेरा थोड़ा सा मन चेंज हुआ है। बाकी ऐसा नहीं है कि हर रोज़ हर टाइम हम लोग रोते ही रह रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं था, लेकिन ये करने का मन नहीं कर रहा था। बाकी आपको पता है कि जब बच्चे घर में होते हैं ना, तो आप दो मिनट में ही हंसने लगते हो, दो मिनट में ही गुस्सा कर देते हो बच्चे पे, हर चीज़ चलते रहता है। बट ये कुछ हटके है, कुछ अलग है, जो सिर्फ मेरा है और जो सिर्फ मेरे मन से होगा और मेरा मन नहीं था। तो कुछ कमेंट ऐसा भी था आ, मतलब डालने के लिए और मतलब कुछ अपने लोग भी बोल रहे थे डालने के लिए, लेकिन मेरा कोई भी जवाब देने का मन बिल्कुल नहीं कर रहा था। आ, बहुत लोग बोलते हैं कि जो हो गया सो हो गया, अब आगे बढ़ो, लेकिन आ, बोलने वाले बोलते हैं, जिसके ऊपर कुछ भी होता है ना वो उसको <laughs> पता होता है कि कैसे आगे बढ़ना है। जब तक उसका मन होगा तभी तो आगे बढ़ेगा ना, ऐसे तो किसी के कहने से आगे, जब तक उसके अंदर से होगा नहीं तब तक वो नहीं आगे बढ़ सकता है। तो बस वही है। और दूसरा कोई बस इमेजिन ही कर सकता है, जिसके साथ जो चीज़ बीतता है वो उसी को पता होता है, चाहे कुछ भी हो, चाहे जो भी प्रॉब्लम हो। प्रॉब्लम तो एक छोटा भी प्रॉब्लम जब होता है तो प्रॉब्लम बहुत बड़ा ही लगता है। खैर, तो ये जो भी वीडियो का क्लिप आप देख रहे हो, लगभग सात दिन हो गया था, क्योंकि आप देख सकते हो तेल वाला उस जब मीठी को हुआ था ना, तो मैं दो दिन बाद से ही वीडियो शेयर कर रही थी, क्योंकि मीठी को कुछ भी ज़्यादा परेशानी हुआ ही नहीं, बस हम लोगों को ही बहुत बड़ा बात लग रहा था। chickenpox होना बहुत बड़ा, मतलब मुझे तो रोना आ रहा था कि मेरी बेटी को इतनी छोटी अभी से हो गया ये वो, लेकिन मीठी ज़्यादा परेशान बिल्कुल नहीं की। मेरे babu के बारे में तो जो babu को जो हुआ ना वो इतना, हाँ बेटा गिर गया babu, ओके, तो जो इसको हुआ वो, हाँ बेटा, हाँ इसको जो हुआ वो सहने लायक नहीं था। तो पूरा दिन तो मेरी गोदी में रह ही रहा था, रात में भी बस गोदी में ही रह रहा था, नीचे बिल्कुल सो नहीं रहा था। पता नहीं क्या हो रहा था कि इसको नीचे नहीं रहा जा रहा था, और वो भी एक जगह नहीं, पूरा रात ऐसे जैसे बच्चा जब जन्म लेता है और रोता है तो बच्चा को कैसे कोई घुमाता है और उसको चुप कराता है, वैसा था। सब लोग सो रहे हैं लेकिन मैं इसको लेकर के और हॉल से रूम, रूम से हॉल कर रही थी, ऐसे गोदी पे ऐसे ऐसे झूला झुलाती थी। अभी मेरा भी बॉडी बहुत ज़्यादा ताकतवर नहीं हुआ, मैं भी मतलब कि अंदर से कभी-कभी मतलब वीकनेस सा लगता है, वीक फील करती हूँ। तो इस तरह से बच्चे को लेके ऐसे ऐसे रात में अगर एक दो बजे तीन बजे ऐसे झूलाऊँ ना तो चक्कर सा आता है, क्योंकि एक नींद आ रहा होता है, मतलब नींद वाला टाइम होता है, ऊपर से बहुत ज़्यादा थकावट हो जाता है और कोई खाना पीना babu नहीं ले रहा है, जो भी ले रहा है बस ब्रेस्ट मिल्क ही ले रहा है, तो बॉडी बहुत ज़्यादा वीक हो जाता है उस तरह से। मतलब ऐसा लग रहा था कि बर्दाश्त नहीं हो रहा है मुझे खुद ही हाथ में, तो ऐसे रख रही थी, मतलब बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा था babu के टाइम में। मेरे के टाइम में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। और babu को जब ठीक हो गया, लगभग पाँच दिन से babu को ठीक हो गया, लेकिन मेरे हस्बैंड को आज तक ठीक नहीं हुआ है। आज जिस दिन मैं वीडियो एडिट कर रही हूँ ना उस दिन भी ठीक नहीं हुआ। बट यही है कि babu मेरे से ज़्यादा कनेक्टेड है, मेरे साथ ज़्यादा रहता है, तो मैं ज़्यादा इंगेज रहती थी। और हस्बैंड बड़े हैं, समझदार हैं, उनको जो भी होता है वो बोलते नहीं हैं इतना, तो मैं मतलब मुझे इतना कुछ ये नहीं है। बाकी उनका भी हो चुका है, दस दिन शायद हो गया है, बट अभी भी जो है ना वो इरिटेशन सा होता है, वो जो बहुत ज़्यादा हो गया, बहुत बहुत ज़्यादा, मतलब नाखून के बराबर भी जगह नहीं है बॉडी और पूरे फेस और पूरे सर पे नाखून के बराबर भी जगह नहीं है, इतना समझ लो। तो इस जब सूख रहा है ना वो चीज़ें तो शायद वो खुजली टाइप से हो रहा होगा या फिर चुलचुलाहट या फिर कुछ भी ऐसा जो इरिटेशन टाइप का हो रहा है हो रहा है, वो बहुत ज़्यादा बेचैन करने वाला, वो भी थोड़ा बहुत नहीं, बहुत ज़्यादा बेचैन करने वाला। तो आप जिसके साथ ये हो रहा होता है उसके बगल में जो भी लोग चाहे उसके साथ जो भी रहते हैं ना, वो भी परेशान होते हैं उतना ही। जैसे मेरे हस्बैंड के साथ कुछ भी अगर हो रहा है तो मैं भी उतना ही परेशान होती हूँ, उसे ज़्यादा ही फील करती हूँ कि यार मतलब ऐसा लगता है कि क्या करें कि मतलब थोड़ा सा आराम मिल जाए ऐसा करके। सो ये सब हो गया है। हम्म, खैर ये वीडियो जो है वो मैं एक एक नहीं दो तीन दिन का कर कर के मैं डाल रही हूँ, जो भी है थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत ले लेती हूँ और तब जाके आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। babu का तो पूरा ठीक हो गया है, अभी एडिटिंग टाइम ही है, babu का आवाज़ सुन रहे हो, बहुत अच्छे से खेलता है। भगवान बस अब नज़र ना लगाए किसी की, क्योंकि बहुत ज़्यादा मैं झेली हूँ बाईस तारीख से लेकर के दो तारीख तक समझ लो। मतलब आ, वो हाँ बेटा हाँ हाँ मतलब पूरा का पूरा दस दिन हम लोगों का ऐसा बीता है कि भगवान बस किसी दुश्मन का भी ऐसा दिन ना हो जैसा ये दस दिन हम लोगों का बीता है, मेंटली फिजिकली, मतलब बॉडी से भी इतना ज़्यादा और दिमाग से भी इतना ज़्यादा परेशान। मेरे तो हस्बैंड हो गए पहली बात, और मेरे बच्चे को बॉडी में हुआ तो समझो कि मेरे ही बॉडी में हो गया, दिमाग में हो गया। तो मतलब हम लोगों का जो वो दस दिन गुजरा है वो बस मैं यही बोल रही हूँ कि जो मेरे बारे में अच्छा नहीं भी सोच रहे होंगे, जो मेरे बारे में बुरा सोच रहे होंगे या जो मेरे लिए भी बुरी नज़र रख रहे होंगे, उसके साथ भी ऐसा ना हो, बस यही है। आप लोग सोच रहे होंगे कि ये क्या है, बस थोड़ा सा आग लगा और थोड़ा सा chicken pox हुआ, ये कितना घबरा गई। लेकिन मैं वही बोल रही हूँ ना, जब किसी के साथ प्रॉब्लम होता है तो वो प्रॉब्लम ही उसके लिए, जैसे किसी का किसी को हेडेक ही होता है ना, तो वो उस टाइम उसके लिए वही बहुत ज़्यादा लगता है कि बस ये हेडेक कैसे ख़त्म हो जाए, चाय पी लूँ या फिर दवा खा लूँ, या फिर किसी को फ़ीवर हो जाता है तो बस उस दिन के लिए उसका वही दिन बहुत ख़राब होता है कि यार फ़ीवर हो गया, दवा खा लो, ये कर लो। तो बस यही समझ लो कि जब कुछ प्रॉब्लम होता है तो वो उसके लिए बहुत ज़्यादा होता है। और खैर ये chicken pox जो था वो बहुत हेवी वाला था, बहुत हेवी वाला। और आप लोगों को भी पता है कि इसमें सात दिन नौ दिन लग ही जाता है, और एक दिन किसी का जो ख़राब होता है वो काटना बहुत मुश्किल होता है, और नौ नौ दिन काटना तो आपको समझ ही में आ रहा होगा। जैसे एक साल आपका अच्छा होगा ना तो वो एक महीना के बराबर लगेगा, लेकिन एक महीना आपका बुरा होगा तो वो एक साल के बराबर लगता है। तो अच्छा दिन नहीं पता चलता है, लेकिन बुरा दिन बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता है। सो, हमारा यही अभी चल रहा है, अभी तक तो बुरा ही दिन चल रहा है। बस आप लोग भगवान जी से प्रे कीजिए कि अगर हमसे, हमारी फैमिली से या मुझसे कुछ भी गलती हो गई है तो बस भगवान जी माफ़ कर दो, क्योंकि अभी हम लोगों को तो पता ही नहीं चल रहा है कि आखिर हम लोगों से क्या गलती हुई है कि इतना ज़्यादा बुरा दिन हम लोगों का चल रहा है। ना किसी के बारे में मैं बुरा सोचती हूँ, कभी भी गलती से भी किसी के बारे में बुरा हम लोग सोचते नहीं हैं। मतलब वैसे तो सब लोग अपने बारे में बोलते हैं कि हम नहीं सोचते हैं, लेकिन सच में मैं किसी के बारे में बुरा नहीं सोचती हूँ। किसी के बारे में किसी का बुरा होता भी है तो बहुत ज़्यादा दुख लगता है। तो पता नहीं कुछ तो गलती ही हुआ होगा शायद, या फिर पता नहीं जो भी हो।
बहुत ज़्यादा बुरा समय चल रहा है अभी। अच्छा कुछ चल ही नहीं रहा है बस। अभी बस नॉर्मल होने का इंतज़ार ही कर रहे हैं। सबसे पहले तो मेरे हस्बैंड एकदम अच्छे हो जाए, बहुत ज़्यादा दुबले हो गए हैं। जितना मतलब जितना ही शरीर था उसका आधा हो गया है बस शरीर भी और बहुत ज़्यादा वीक भी हो गए हैं। अभी तक वो घर से बाहर भी नहीं निकल रहे हैं क्योंकि अभी तक उनका सब कुछ नॉर्मल नहीं हुआ है। अभी दस दिन हो गया है लगभग मतलब दस दिन नहीं, आठ नौ दिन, आठ दिन हो गया शायद, लेकिन उनका अभी नॉर्मल नहीं हुआ है। आठ या नौ दिन हो गया अभी मतलब वॉइस ओवर करते टाइम ध्यान नहीं आ रहा है। सो बस उनका सब कुछ नॉर्मल हो जाए, वो थोड़ा ठीक हो जाए, तब जाके हमारा कुछ सही होगा। बच्चा तो क्या है ना कि थोड़ा देर मतलब थोड़ा सा रिकवरी उसका हो जाता है कि बस बस खेलने कूदने लगता है और अपना मन खुश हो जाता है कि चलो बच्चा खेल रहा है, भले वो अंदर से वीक है, वो दौड़ने में चाहे पंद्रह बार गिर रहा हो, लेकिन फिर भी खेल रहा है ना तो मन खुश होता है। लेकिन बड़े क्या होते हैं, वो बैठे ही रहते हैं, उदास ही रहते हैं और वो हर चीज़ फील कर पाते हैं तो उनका थोड़ा अलग होता है। सो, आज मैं अपना ही कहानी सुनाते रही वीडियो के बारे में कुछ नहीं बोली हूँ। तो ये जो भी वीडियो है मैं तो पहले ही बताई कि दो दो दिन तीन तीन दिन करके हैं। यहाँ हम सास बहू मिल के कुछ कुछ काम कर रहे हैं। ये शाम का क्लिप है। थोड़ा सा रेस्ट करने का भी टाइम नहीं मिल रहा था। अरसों बाद आज मतलब ये वीडियो जो देख रहे हो थोड़ा सा हाँ बेटा।
मम्मी ये सोया था क्या?
हाँ बेटा। नहीं। हाँ।
मिलेगी ये लग रहा था ये सोया हुआ तो मैंने आवाज़ कम कर लिया था देखने टाइम मोबाइल।
ओके।
तू चुप खाना इसका मुँह।
ठीक है आप बाहर जाइए थोड़ी देर में आ जाती है मम्मा ओके? ठीक। तो बस वही सब चल रहा है मतलब लगभग थोड़ा देर आराम करने के बाद यहाँ पे शाम शाम हो गया है और babu अभी तक मुझे छोड़ नहीं रहा है बिल्कुल भी। थोड़ा बहुत खेलता है, उसको हमेशा मतलब मैं चाहिए, मेरा गोदी चाहिए और फ़ीड भी करता है तो मेरा ही ऐसा है। तो और ख़ास करके सुबह शाम, अभी देख सकते हो मैं थोड़ा बहुत कुछ कुछ काम कर रही हूँ यहाँ पे और babu यहाँ पे मेरे ही पास है। और इस टाइम बहुत ज़्यादा इरिटेशन होने लगता है कि ये भी काम ज़रूरी है और ये भी बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा है। तो अभी धीरे धीरे सब कुछ सही होगा। किचन में हर चीज़ में झोला झोला जैसे हो गया था तो जहाँ मैं ये ग्लास रखती हूँ ना, इसमें भी थोड़ा थोड़ा झोला जैसे हो गया था। तो अभी अभी के अभी मैं कर लूँगी तो कर लूँगी, नहीं तो ये लगेगा ना कि उस टाइम करूँगी, कल करूँगी, परसों करूँगी, ऐसे करके रह जाता है और फिर जिस टाइम देखो उस टाइम अच्छा नहीं लगता है। तो वही मैं पानी मार मार के साफ़ कर रही हूँ, सोच रही हूँ क्या आप कपड़े से ये वो करूँ, बस ये फटाफट से पानी मार दूँगी, पानी बस जस्ट सिंक के ऊपर ही है वो तो सारा पानी बस सिंक में ही आ रहा है तो उससे साफ़ हो जाएगा। और मेरा किचन भी अभी इधर उधर थोड़ा बहुत बिखरा हुआ दिख ही रहा होगा, लेकिन ये अभी कुछ काम इधर का कुछ भी मैं टाइम नहीं दे रही हूँ, इधर कुछ भी नहीं, बस खाना बन जा रहा है, साफ़ सफाई हो जा रहा है वही बहुत है। हाँ साफ़ सफाई का ज़्यादा ख्याल रखा जा रहा है, हर रोज़ हर बेडशीट चेंज हो रहा है, तकिया कवर चेंज हो रहा है, हर किसी का ड्रेस मतलब नहाना तो हो ही रहा है, इतना ठंडा फिर भी नहाना हो रही रहा है, सब कुछ एकदम साफ़ सफाई का पूरा ख्याल रखा जा रहा है, क्योंकि ये चीज़ इन्फेक्शन वाला भी होता है तो मतलब डर है थोड़ा सा। और ये देखिए babu इतना रो रहा था, इसके हाथ में इसको दिख गया था, तो इसका मैं रियल वॉइस सुनाऊंगी तो आपको आपको भी बुरा लग जाएगा।
और जब babu का रोने का रियल वॉइस सुनोगे ना तो आप ये बिल्कुल नहीं बोलोगे कि अरे यार वीडियो डालो ना या फिर वीडियो क्यों नहीं डाल रहे हो। आपको खुद ही लगेगा कि हाँ ऐसे में कोई नहीं डाल सकता है वीडियो। तो मैं इसीलिए वीडियो नहीं डाल रही थी क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा वो जो हमारे भाषा में बोलते हैं ना कूही होना, एकदम एकदम रोने जैसा मन होना, वो ही था हमेशा। मतलब बच्चा इतना परेशान है, हमेशा गोदी में हमेशा रो रहा है, तो मतलब उस तरह का है। किसी का मैसेज भी आ रहा था तो अच्छा नहीं लग रहा था, बिल्कुल भी गुस्सा आ जा रहा था कि क्या मतलब बोल रहा है कोई ऐसा। और मैं तीन चार दिन किसी से बात नहीं की थी, मतलब मम्मी लोग से भी बात नहीं करती थी ज़्यादा, क्योंकि वही वही पूछेंगे कि हाँ कैसा है क्या है, और फिर वही बात बार बार बात बताएंगे। और फिर कोई सजेस्ट भी करता है तो बाहर से वही चीज़ें सजेस्ट करता है जो घर में हो ही रहा होता है। तो फिर मेरा मन बात भी मन नहीं कर रहा था, मन नहीं कर रहा था करने का। और बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में थी मैं इस टाइम पे। सबसे ज़्यादा मुझे तकलीफ़ हुआ जब babu को chicken pox हुआ। मतलब ये वीडियो देख के भी मेरा बॉडी थरथरा रहा है, पूरा काँप रहा है ऐसा मतलब बोलने से ही, क्योंकि वो मैं एकदम फील की हूँ। चौबीसों घंटा मेरे गोदी में babu रह रहा था और वो चीज़ें, ये वीडियो तो समझो पाँचवा दिन का है, क्योंकि ये चीज़ें बहुत अलग टाइप का दिख रहा था, तो उस टाइम वीडियो लेने वाला नहीं था। ये तो पाँचवा दिन का है। babu नहा करके आया था, जल्दी जल्दी कपड़ा पहनाए थे, उसके बाद सोचा कि थोड़ा सा क्लिप ले लेते हैं। तो बस यही सब है, आप लोग प्रे कीजिए हमारे फैमिली के लिए और मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।